हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके चैनल लर्न टू टर्न में। दोस्तों, दो तीन दिनों से yamuna expressway पर फॉग की वजह से हुआ एक्सीडेंट का वीडियो काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। इस वीडियो में एक के बाद एक कार आकर टकरा रही है। पहले से गाड़ियाँ कुछ ठुकी हुई थी, उसके बाद एक एक कार आकर ठुक जा रही है। लेकिन दोस्तों, इस हादसे की शुरुआत कहीं से ना कहीं से किसी की लापरवाही से ज़रूर हुई होगी। पहले दो या तीन गाड़ियाँ किसी की गलती की वजह से ठुक गई होंगी, उसके बाद ये पूरा हादसा हो गया होगा, जिसमें कम से कम पंद्रह से सोलह गाड़ियाँ ठुकी हुई हैं। इस हादसे का रीज़न फॉग के साथ साथ ड्राइवर की लापरवाही और गलती थी। तो दोस्तों, ऐसे हादसों से बचने के लिए फॉग में हमें ड्राइविंग कैसे करनी है उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों, अभी जो आप स्क्रीन पर वीडियो देख रहे हो वो वीडियो मैंने एक मेरे गांव से लौटते वक्त सात अक्टूबर दो हज़ार सत्रह को साढ़े छः बजे से रिकॉर्ड करना स्टार्ट किया था। जब मैं ड्राइविंग करने निकला तब अंधेरा ज़रूर था, लेकिन फॉग इतनी नहीं थी। मुझे बीच-बीच में फॉग मिल रही थी, कभी हल्की तो कभी बहुत ज़्यादा, इतनी ज़्यादा कि मुझे सामने का कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। मुझे रास्ता अच्छे से पता था, इसलिए मुझे कुछ दिक्कत नहीं हुई। फिर भी जिस रास्ते पर मैं साठ से अस्सी के स्पीड पर कार चलाता हूँ, उस रास्ते पर मैं पैंतीस से पैंतालीस के स्पीड पर कार चला रहा था और मेरी हेडलाइट कंटिन्यूअस ऑन थी। दोस्तों, अगर आपको अच्छे से पता है, आप जिस रास्ते से जाने वाले हो उस रास्ते से अच्छे से वाकिफ़ हो, आपको पता है कि वहाँ पर सुबह के वक्त और शाम के वक्त फॉग रहती है, तो ऐसे टाइम में ड्राइविंग करने के लिए ना निकले, ड्राइविंग करना अवॉइड कीजिए। कुछ घंटों के बाद निकलिए जब फॉग निकल चुकी हो। अगर फिर भी आपको निकलना पड़ता है ड्राइविंग के लिए तो फॉग आते ही स्लो ड्राइविंग करना स्टार्ट कीजिए, जिससे कि आपके पास ज़्यादा वक्त रहेगा रोड को देखने के लिए और इमरजेंसी के वक्त रिएक्ट करने के लिए, और आपका अपनी गाड़ी के ऊपर पूरा कंट्रोल रहेगा। और हमेशा फॉग में ड्राइव करते वक्त हेडलाइट का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। अगर आपको लगता है कि फॉग इतना ज़्यादा नहीं है, मुझे सामने का दिखाई दे रहा है, फिर भी आप हेडलाइट ज़रूर ऑन कीजिए। आप ये मत भूलिए कि सामने के हेडलाइट के साथ साथ अपनी टेल लाइट भी ऑन होती है। अगर आपके पीछे कोई कमज़ोर नज़र वाला रहे तो उसे आपकी कार दिखाई देगी और हेडलाइट की वजह से आपकी भी विजिबिलिटी और ज़्यादा बेहतर हो जाएगी। और हेडलाइट ऑन करते वक्त ये ज़रूर ध्यान में रखिए कि हमेशा हमें लो बीम ऑन रखनी है, ना कि हाई बीम। हाई बीम अगर आप ऑन रखोगे तो फॉग की वजह से वो आपकी तरफ ही उल्टा रिफ्लेक्ट होगी, जिससे आपकी विजिबिलिटी कम हो सकती है। और अगर आपकी कार को फॉग लाइट्स रहे तो उसका खास करके इस्तेमाल कीजिए। अगर फॉग में ड्राइव करते वक्त आपको रोड का जजमेंट ठीक से नहीं मिल रहा है तो ऐसे वक्त रोड के लेफ्ट वाले कॉर्नर को देखकर ड्राइव करें कि हमारी कार उस कॉर्नर से ज़्यादा दूर और ज़्यादा नज़दीक ना आ जाए।
और अगर हम बड़े रास्तों पर चल रहे हैं तो हमें अपने लेफ्ट साइड वाले लेन के मार्किंग को देखना है। इससे हमें कार कंट्रोल करने के लिए अच्छा जजमेंट मिलता है। और फॉगी सिचुएशन में रोड के बीच में कभी भी ना रुके। अगर आपको लगता है कि हम नहीं ड्राइव कर सकते, विजिबिलिटी बिल्कुल नहीं है, तो रोड के आउटसाइड जाकर हमें अपनी कार खड़ी कर देनी है और ब्लिंकर्स ऑन कर देने हैं, जिससे कि आप दूसरों के लिए विजिबल हो जाओगे। और फॉग के वक्त मोस्टली एनिमल्स ठंड से बचने के लिए रोड पर आ जाते हैं। ऐसे डॉग कैट से अवेयर रहिए। खासकर वाइट कलर के एनिमल्स फॉग में दिखाई नहीं देते हैं, उनको बचाने के चक्कर में हमारा एक्सीडेंट हो सकता है, इसलिए अलर्ट रहिए और स्लोली ड्राइव करें। फॉग में ड्राइव करते वक्त आप अपने पैसेंजर्स को भी बोल सकते हो कि सामने से आने वाली गाड़ियों की तरफ, शार्प टर्न की तरफ ध्यान दीजिए। क्या पता कि जो आपको ना दिखाई दे वो उन लोगों को दिखाई दे और होने वाला एक्सीडेंट टल जाए। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको मेरे इस वीडियो से मदद हो गई होगी। अगर आपको मेरे इस वीडियो से मदद हुई, आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आपके दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि अभी ठंडी का मौसम आने वाला है और हर किसी को फॉग में ड्राइव करना पड़ सकता है। और दोस्तों अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस नहीं देखे हैं तो ऊपर आए बटन में जाकर आप उन वीडियोस को देख सकते हो, जिससे कि आपको कार के बारे में और ड्राइविंग के बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मिलने में मदद होगी। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और ऑल नोटिफिकेशन के बटन पर क्लिक कीजिए, जिससे कि आपको मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आते रहेगा। तो दोस्तों हमेशा की तरह मैं आपको वही कहूँगा कि हमेशा ड्राइविंग करते वक्त ट्रैफिक रूल्स फॉलो कीजिए, क्योंकि वो हमारे ही सेफ्टी के लिए होते हैं। हमेशा ड्राइविंग करते वक्त अलर्ट रहिए और अपने मोबाइल से दूर रहिए।